हेलो बच्चों, एक बार फिर से स्वागत है आपका pw के इस ऑनलाइन और भव्य मंच पर। मैं हूं सत्यम और मैं आपसे रूबरू हो रहा हूं समरी सीरीज के इस बैच के अंदर। बच्चों, कहा जाता है संगत गुण अनेक फल, मतलब जैसी संगत होगी उस तरीके से आपके जो है ना वो आपको फल प्राप्त होंगे, आपके अंदर गुण विकसित होंगे, ठीक है। तो ऐसी ही बात संगत को लेकर कही जाती है। पर जरा सोचिए कि जो संगतकार है उसका आप पर क्या प्रभाव होता होगा, ठीक है। यानी कि जो आपकी संगत कर रहा है उसका आप पर क्या प्रभाव है, किस तरीके से उसका व्यक्तित्व होता होगा, ठीक है। इसी चीज को लेकर बेटा एक कविता लिखी गई थी जिसे लिखा था मंगलेश डबराल जी ने। किसने लिखा था? मंगलेश डबराल जी ने। और उन्होंने बताया था संगतकार के महत्व के बारे में, ठीक है। तो चलिए बच्चों, आज हम बात करते हैं संगतकार के महत्व की। संगतकार वास्तव में कौन होता है, इन सारी चर्चाओं को आज हम एक विस्तार देंगे, एक आयाम देंगे। तो चलिए बच्चों शुरुआत करते हैं। सबसे पहला जो पद है आपका वो इस प्रकार से पूछा गया है, मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती वह आवाज सुंदर कमजोर कांपती हुई। वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिष्य या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार मुख्य गायक की गरज में अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से। तो देखो भैया जी, अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है इस बात को समझो कि एक बार जो हमारे लेखक महोदय हैं जिनका नाम है मंगलेश डबराल, वो जाते हैं एक संगीत में, ठीक है, एक संगीत के प्रोग्राम में, ठीक है, और उस प्रोग्राम में जाकर, ठीक है, वो देखते हैं कि मुख्य गायक के साथ एक और व्यक्ति बैठे हुए हैं जो मुख्य गायक से कम नीचे स्वर में, ठीक है, नीचे स्वर में गा रहे हैं, अर्थात उनका साथ दे रहे हैं। और उस व्यक्ति को देखकर मंगलेश जी के मन में विचार आ जाता है, लेखक के मन में ये विचार आ जाता है, क्या आ जाता है कि भाई ये सुंदर सी कमजोर सी कांपती हुई जो आवाज़ है, ये बंदा है कौन, ये किसकी आवाज़ की चर्चा जो है वो यहाँ पर हो रही है, ये व्यक्ति कौन हो सकता है। उसके मन में विचार आ गया। लेखक सोचता है कि शायद ये गायक का छोटा भाई हो सकता है, कि भाई गायक का ये छोटा भाई है इसीलिए गायक जो है उसको अपने साथ लाया है, गवाने की प्रैक्टिस करा रहा है। फिर एक और विचार मन में आता है कि यार शायद ये गायक का भाई नहीं है, उसके पास कोई जो उसका शिष्य है वो हो सकता है कि भाई उससे गाना सीखने के लिए आता हो तो उसको अभ्यास कराने के लिए वो लेकर आया हो। फिर एक विचार और आ जाता है कि भाई हो सकता है कि कोई दूर का रिश्तेदार हो और पैदल पैदल सीखने इसके पास आता हो, ठीक है, और उसे ही ये जो गायक महोदय है अपने साथ लेकर आ गए हों। ऐसा लेखक के मन में विचार आता है। फिर देखो क्या होता है आगे।
ठीक है, मुख्य गायक की गरज में अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से। ठीक है, अब यहाँ पर उसका परिचय दिया जाता है कि वो व्यक्ति है कौन। मुख्य गायक की गरज में अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से। गरज कैसी होती है? बहुत जोर से जब आ करके कोई गरजता है, ठीक है। और गूंज कैसी होती है? गूंज मधुर होती है। तो कहने का अर्थ यहाँ पर क्या हो जाता है कि गायक प्रधान है और उसके साथ जो गा रहा है वो क्या हो गया? वो गौण हो गया, यानी कि वो जो है वो प्रधान नहीं है दूसरा व्यक्ति, ठीक है। अब यहाँ पर भी हमें पता नहीं चल रहा है कि किसकी चर्चा हो रही है, ठीक है। बस एक संकेत दिया गया है कि भाई एक गायक के साथ उसके साथ भी कोई बैठा हुआ है और धीरे धीरे गाना गा रहा है। कभी कवि को ये लग जाता है कि शायद भाई होगा, फिर कवि को लगता है कि नहीं नहीं भाई नहीं है, शायद कोई दूर का रिश्तेदार है। फिर कवि को लगता है कि रिश्तेदार भी नहीं है, शायद कोई दूर से सीखने गाने वाला आता होगा वही होगा, ठीक है। और उसे कवि को ये भी समझ में आ रहा है कि प्राचीन काल से ये ऐसा माजरा चला आ रहा है, जो सीखने वाला है वो प्राचीन काल से पीछे पीछे सीखता आ रहा है, ठीक है। अब इसका भावार्थ क्या है तो समझो जरा। मुख्य गायक अपनी भारी आवाज में गायन प्रारंभ करता है तो संगतकार उसका साथ देता है। संगतकार की आवाज बहुत कमजोर कांपती हुई लगती है, परंतु उसकी आवाज की एक अलग सुंदरता है जो मुख्य गायक की आवाज के साथ मिलकर उसकी प्रभावशीलता को और बढ़ा देती है। कवि को ऐसा लगता है कि यह संगतकार गायक का कोई बहुत ही करीबी रिश्तेदार या जान पहचान वाला है, या फिर ये उसका कोई शिष्य है जो कि उससे गायकी सीख रहा है। इस प्रकार वह बिना किसी की नज़र में आए निरंतर अपना कार्य कर रहा है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई, इस चीज़ को हमने पहले भी समझा था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे की चर्चा को विस्तार देते हैं। देखिए अगले पद में क्या कहा जा रहा है। गायक जब अंतरे की जटिल तानों में, जटिल तानों के जंगलों में खो चुका होता है या अपने ही सरगम को लांघ कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में, तब संगतकार ही स्थायी को संभालता है, संभाले रहता है। अब यहाँ पर अब उसका परिचय दिया गया है कि जो व्यक्ति उसके साथ गा रहा था, जो व्यक्ति गायक के साथ गा रहा था, वास्तव में वो संगतकार है, ठीक है। वो कोई भाई नहीं है उसका, ठीक है, वो तो संगतकार है जो निरंतर अपने कार्य में लगा हुआ है, ठीक है। और कार्य भी क्या करता है, गायक का सहयोग कर रहा है, ठीक है। अब ये तो हम समझ रहे हैं कि गायक का सहयोग कर रहा है, लेकिन कवि बता रहा है कि वास्तव में वो क्या करता है। तो पहली लाइन में कवि क्या कह रहा है यहाँ, जब गायक अंतरे की जटिल तानों के जंगल में खो चुका होता है। कहने की बात क्या है कि भैया कभी-कभी ऐसा होता है कि जो प्रसिद्ध गायक होते हैं वो गाते-गाते अपने राग में खो जाते हैं, उन्हें इस बात का बोध ही नहीं होता कि वह क्या गा रहे हैं। तब जो है हमारा संगतकार क्या करता है, उन्हें संभालता है। फिर आगे क्या, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि अपने ही सरगम को लांघ कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में, ठीक है। या तो संगतकार गाते हुए अपना राग भूल जाए या फिर कहीं राग में बहुत दूर तक गहराई तक खो जाए, ठीक है। तब संगतकार क्या करता है, तब संगतकार ही स्थायी को संभाले रहता है, जैसे समेटता हो मुख्य गायक के पीछे छूटा हुआ सामान, ठीक है। तब संगतकार क्या करता है कि जो गाने की परंपरा है, जैसे एक मंच पर गायक बैठा है और गाते गाते वो कहीं दूर निकल गया, मतलब मान के चलो भूल गया, अब क्या करे, अब गायक तो गाए जा रहा है, वो ये तो कह नहीं सकता कि अरे मैं गाना भूल गया हूँ, ठीक है। तब संगतकार ये ध्यान रखता है कि आप कहाँ छूट गए थे और उसको याद दिलाता है बड़े गायक को कि भाई साहब आप यहाँ रह गए थे, ठीक है। और इस तरीके से जब ये दृश्य घटता है, जब ऐसी घटनाएं घटती हैं, तो ऐसा लगता है कि संगतकार जो है ना वो मुख्य गायक का जैसे सामान बटोर रहा हो, जैसे मुख्य गायक जो है वो अपना सारा सामान ऐसे छोड़ता जा रहा हो और संगतकार उसको ऐसा लपेटता जा रहा हो, इधर लाओ इधर लाओ इधर लाओ, ठीक है। तो ऐसे चीज़ें जो है वो घट रही होती हैं। अब देखिए आगे क्या होता है, जैसे समेटता हूँ पीछे सामान, ठीक है, जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन जब वह नौसिखिया था, ठीक है। अब ये बात भी याद दिलाता है कि जैसे बचपन, जब ये घटना घटती है कि संगीतकार कहीं खो जाता है, गायक कहीं खो जाता है, और जो संगतकार होता है वो याद दिलाता है कि भाई साहब आपको खोना नहीं है, आपको यहीं रहना है, आपको अच्छे से गाना गाना है, ठीक है। जब ये घटना घटती है तो ऐसा लगता है कि जैसे जब गायक गाना गाया करता था, बचपन की बात होती थी जब गायक के, तो गायक क्या किया करता था, सारी चीज़ें भूल जाया करता था। क्या किया करता था, सारी चीज़ें जो है वो भूल गया, ठीक है, सारी बातें जो है वो भूल जाता था, क्योंकि वो नौसिखिया वो बच्चा था, पर उसके जो गुरुजी थे वो उसे सिखाया करते थे, तभी तो गायक गायक बन पाया। ऐसे ही इस प्रकार जब आज संगीत का जो मुख्य मुख्य गायक है वो अपना गाना भूल गया है, तो उसे आज संगतकार बता रहा है कि भाई साहब इस रास्ते पे आपको चलना है, इस ताल पे आपको गाना है, इस स्वर से आपको आलाप लेना है, ठीक है। ठीक उसी तरीके से जैसे उसके गुरुजी उसको सिखाया करते थे जब वह नौसिखिया बच्चा था, ठीक है। आप देखिए इसका अर्थ किस प्रकार से हम लिख सकते हैं। मुख्य गायक जब गाते गाते स्वरों में खो जाता है अर्थात भटक जाता है, संगतकार निरंतर अपनी कोमल एवं स्वरीली आवाज में संगीत के सुर ताल को पकड़े रहता है। वह मुख्य गायक को उसी उसकी इस भटकन से बाहर निकालता है और संगीत के सुर ताल को वापस पकड़ने में उसकी सहायता करता है। इस दौरान ऐसा लगता है मानो मुख्य गायक अपना कुछ सामान पीछे छोड़ते हुए चला जाता है और संगतकार उसे समेटते हुए उसके साथ आगे आगे बढ़ता है। इससे मुख्य लेखक को उसके बचपन की याद आ जाती है जब वह संगीत सीखा करता था और अक्सर स्वर भूल जाया करता था। वही बात है कि भैया गाना तो गा रहे हैं पर भूल गए। अब जब भूल गए तो सम, बड़े संगीतकार को बड़ा रंज के भाई मैं भूल गया, पर वो जो है ना, जो हमारा संगतकार है वो इस बात को संभाल लेता है कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, भूल जाते हैं, ठीक है। इस तरीके से उसे संभालता है। और ये जो घटना है वो याद दिलाती है कि जब गायक नौसीखिया था, ठीक है, तब भी ऐसे ही वो स्वर भूल जाया करता था और उसके गुरुजी उसे सिखाया करते थे, ठीक है। तो यहाँ पर इस बात का हमें परिचय प्राप्त हुआ। अब बढ़ते हैं बेटा जी आगे और चर्चा करते हैं आगे की। आगे क्या होता है वो समझो। तार सप्तक में ज-, में जब बैठने लगता है उसका गला, प्रेरणा साथ छोड़ देती है, उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज से राख जैसा कुछ गिरता हुआ, तभी मुख्य गायक को ढाढ़स बधाता कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर। कभी-कभी वह यूं ही दे देता है उसका साथ, यह बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है और यह कि फिर से गाया जा सकता है, ठीक है। अब दो बातें समझो। होता क्या है, तार सप्तक एक गायन की शैली होती है। क्या होती है? गायन की एक परंपरा है या शैली है। अब इस शैली में क्या किया जाता है कि अलाप लिया जाता है, और जब भी आप अलाप लेंगे तो आपका जो सुर है वो ऊपर की तरफ चला जाता है, ठीक है, उत्तम की तरफ जो आपका सुर है वो हो जाता है, ठीक है। और लंबे समय तक ऊंचे सुर में गाना बड़ा चैलेंजिंग चीज़ होता है, इसलिए क्या होता है, गला भी धीरे धीरे आपका बैठने लगेगा, गला भी धीरे धीरे दबने लगता है, ठीक है। और आपका जो उत्साह है कि बड़ी बढ़िया जोर से गाना गा रहे थे और बढ़िया, वो उत्साह भी धीरे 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 क्षीण होने लगता है, ऐसे ऐसे डाउन होने लगता है, ठीक है। अब आवाज़ भी राख की तरह जो है वो गिरने लगती है धीरे, जैसे जैसे लकड़ी जल जल के राख बन जाती है वैसे ही आवाज़ भी गिरने लगती है। और लेखक जो, जो, जो संगीतकार है वो हारने लगता है, ठीक है, जो मुख्य गायक है वो थकने लगता है। पर इसी थकान में उसको ढाढ़स बधाते हुए एक सुर और चला आता है, और ये सुर किसका है? ये सुर है हमारे संगतकार महोदय का, जो स्टेज पर पीछे बैठे हुए हैं, ठीक है, जो मुख्य गायक नहीं है, बस मुख्य गायक को सहयोग दे रहे हैं। और जब हमारा मुख्य गायक तार सप्तक में थक जाने लगता है, जब उसका सुर जो है वो टूटने लगता है, तो उसे ढाढ़स बधाते हुए संगतकार भी उसके सुर में अपना सुर मिला देते हैं, ठीक है, और ढाढ़स बता देते हैं कि भाई घबराओ मत, यहाँ हम बैठे हैं, हम भी तुम्हारे साथ गाएंगे, ठीक है। और क्या कह देता है साथ ही साथ ये भी बताता है कि वह अकेला नहीं है, उसके साथ वो जो है संगतकार बैठा है। और साथ ही साथ यह भी बता देता है कि एक सुर जो है ना वो दोबारा भी गाया जा सकता है, ऐसा नहीं कि एक सुर या एक गीत एक ही बार गाया जा सकता है, दोबारा भी उस गीत को गाया जा सकता है, ठीक है। चलिए अब इसका अर्थ देखिए। जब वो मुख्य गायक ऊंचे स्वर में गाता गाता थक जाता है और उसके अंदर गाने का उत्साह एवं ऊर्जा समाप्त हो जाती है, उसके स्वर नीचे आने लगते हैं। ऐसे में संगतकार मुख्य गायक का हौसला बढ़ाने और उसके स्वर को फिर से ऊपर उठाने के लिए वह, वह पीछे पीछे सुर में सुर मिलाता है, मानो जैसे मुख्य गायक से कह रहा हो या मुख्य गायक का सहारा मुख्य गायक के सहारे से कह रहा हो, सुर सुनकर मुख्य गायक में फिर से ऊर्जा का संचार हो जाता है और वह अपनी धुन में गाता चला जाता है। कभी-कभी तो वह सिर्फ इसलिए गाता है मानो मुख्य गायक को यह एहसास दिला रहा हो कि वह अकेला नहीं है, और कभी-कभी इसलिए भी गाता है कि एक राग को दोबारा भी गाया जा सकता हो। तो वही बात है कि भैया जब संगीतकार अपना संगीत का जादू भूल जाते हैं, कभी-कभी होता है ना थकान आ गई, तो जब थकान आ गई तो संगतकार उसे ढाढ़स भी बंधा रहा है, ये बात भी बता रहा है कि आप अकेले नहीं महाराज, हम भी आपके साथ हैं, आप भी गाइए हम भी गाएंगे, ठीक है। और साथ-साथ ये संदेश भी देता है कि एक राग केवल एक राग नहीं है, उसको बार-बार गाया जा सकता है और एक उस, उस राग से एक समा बांधा जा सकता है, ठीक है भैया जी। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आगे की। अब देखिए, और उसकी आवाज में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊंचा ना उठाने की जो कोशिश है, उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए, ठीक है। अब बेटा ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, किस लिए? जीवन की दृष्टि से ये महत्वपूर्ण बात है, ठीक है। परीक्षा की दृष्टि से तो ये पोएम इंपॉर्टेंट है ही, यहाँ से आपको एमसीक्यू देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है, विशेषकर एक प्रश्न आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जीवन की दृष्टि से भी ये महत्वपूर्ण है। क्यों है, अब इस बात को समझो। कहा जाता है और उसकी आवाज़ में एक हिचक साफ सुनाई देती है। जो संगतकार है उसकी आवाज़ में एक हिचक होती है, एक क्या बोलते हैं उसको, हिचकिचाहट होती है कि यार मेरा जो सुर है ना वो मुख्य गायक से ऊपर नहीं होना चाहिए, उससे नीचे ही कहीं होना चाहिए। पर इस बात को ऐसा नहीं समझना चाहिए कि वह मुख्य संगीतकार से, मुख्य गायक से कमज़ोर है। नहीं नहीं, ये उसकी मानवीयता है। क्या है? मानवीयता है कि वह जो, जो संगतकार है वह अपने गायक को, मुख्य गायक को आगे बढ़ने का मौका दे रहा है, ठीक है। क्योंकि संगतकार भी एक अच्छा गायक हो सकता है, संगतकार भी एक अच्छा वाद्य वादक हो सकता है, पर यह उसकी मानवता है, यह उसका आदर्श है कि वह मुख्य गायक को आगे बढ़ा रहा है, ना कि अपने गायन से मुख्य गायक का जो प्रभाव है उसे कम कर रहा है, ठीक है। वसीम बरेलवी का एक शेर भी है, ठीक है, शेर कुछ इस तरीके से, परफेक्ट तो याद नहीं है मुझे, लेकिन ऐसा शेर है कि रास्ता देने का मतलब है अपने आप को पीछे कर, ऐसा कुछ शेर है। उसका सेंस ये निकलता है कि यदि आप किसी को मौका दे रहे हैं ना अपने आप को छोड़कर, तो एक तरीके से आप उसे आगे बढ़ा रहे हैं अपने को पीछे करके, ठीक है। तो वो बात जो है ना वो यहाँ लागू भी हो रही है कि संगतकार की आवाज़ में एक जो एक साफ हिचक सुनाई देती है वह उसकी मानवीयता है। क्यों है मानवीयता? क्योंकि वह अपने स्वर को सिर्फ इसलिए ऊंचा नहीं उठाता कि वो मुख्य संगीतकार को या मुख्य गायक को आगे बढ़ाना चाहता है। इस बात को उसकी विफलता ना समझा जाए, इस बात को ये ना समझा जाए कि ये कहीं ना कहीं मुख्य गायक से कमज़ोर है, ठीक है। तो ये इस प्रकार से ये पद भी हमने समझा। अब इसके अर्थ को देखते हैं।
संगतकार के त्याग को स्पष्ट करते हुए कवि कहता है, जो खुद की प्रसिद्धि व मान सम्मान की परवाह किए बिना मुख्य गायक के साथ गाता चला जाता है, उसे इस बात का ख्याल भी रहता है कि कहीं वह मुख्य गायक से कहीं ज़्यादा आगे ना निकल जाए और इसी कारणवश उसकी आवाज़ में एक संकोच या हिचक साफ सुनाई देती है। वह हमेशा अपनी आवाज़ मुख्य गायक से धीमी रखने की कोशिश करता है एवं अपनी आवाज़ को मुख्य गायक की आवाज़ से ज़्यादा उठाने नहीं देता। उसे उसकी विफलता नहीं बल्कि उसका बड़प्पन और मनुष्यता समझना चाहिए। हाँ बेटा, ये बात भी सच है कि आज की दुनिया में जब कोई आपको आगे नहीं बढ़ने देता, जब जीवन का उद्देश्य ही आपको पीछे रखने के लिए है, ठीक है, कोई भी व्यक्ति आपको अपना त्याग करके आगे नहीं बढ़ने देगा, ठीक है, उस दौर में संगतकार एक व्यक्ति है जो क्या कर रहा है, जो अपने आप को मध्यम स्वर पे रखता है और गायक का सहयोग कर रहा है। तो इस प्रक्रिया को, इस पूरे के पूरे गुण को संगतकार की मनुष्यता समझाना चाहिए या समझना चाहिए, ऐसा कविवर का कहना है, ठीक है। तो बेटा इस तरीके से इस चैप्टर को भी हमने कंप्लीट किया, इस चैप्टर की समरी को भी समझा। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए बने रहिए pw परिवार के साथ। और यदि आपकी कोई जिज्ञासा है तो कमेंट बॉक्स ओपन है, फटाफट पूछ लीजिएगा।